हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आज के इस कंप्यूटर की नई क्लास में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, कल मैंने आपको एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था, उसका आंसर जो आप लोगों को ऑफलाइन कमेंट में बताना था कि सीपीयू वर्तमान में जिन प्रोग्रामों और डाटा को प्रोसेस कर रहा है उन्हें स्टोर करने के लिए किस कंप्यूटर मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा इंटरनल मेमोरी। कौन सा दोस्तों? इंटरनल मेमोरी का इसमें यूज किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों जी, जो भी साथी जो हैं आज की जो कंप्यूटर की क्लास है इसमें तकरीबन 54 क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। चौवन क्वेश्चन आज की क्लास में हम करेंगे और आप हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझते हुए हर एक क्वेश्चन का आंसर करेंगे बिल्कुल सटीकता से जो है दोस्तों आप लोग हर क्वेश्चन का आंसर करेंगे। और वीडियो को भाई साहब शेयर कर दो, ना मानोगे रे खुद ही देखोगे और किसी को शेयर नहीं करोगे। भाई साहब शेयर कर दो, अकेले मत देखो वीडियोज़ को, खुद मत देखो, सभी का भला होना चाहिए, सभी को वीडियो शेयर कर दो। और जितनी भी जो लाइब्रेरियन के बच्चे जो हैं वो सारे इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखें, क्योंकि लाइब्रेरियन की जितनी भी एग्ज़ाम है उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाए गए हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। 1500 प्लस क्वेश्चन जो है वो आपको कंप्यूटर के करवा दूंगा और भाई साहब इनको बा, इनसे बाहर जो है आपको कंप्यूटर में क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे। आप लोग एक बार भरोसा करके सारे विद्यार्थी जो हैं वीडियो को शेयर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में बच्चों को जोड़िए। भाई साहब मीटर को खींच के लेके चले, 400-500 तक तो कम से कम वीडियो को खींच के लेके चलो। क्या 200-300 बच्चे देखते हो यार, इतना तो शेयर कर दीजिए। अगर कम से कम 200 बच्चे देखते हो यार, आप एक एक बच्चे को भी शेयर करो तो 400 हो जाते हैं। और आपके फ्रेंड सर्कल में कम से कम कोई एक बच्चा तो ऐसा होगा जो कंप्यूटर, जिसके राजस्थान की बात करूँ तो पटवारी में आता है, राजस्थान पुलिस में आता है, इसके अलावा मैं बात करूँ तो एसआई में भी कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं। भाई साहब हर एग्जाम में कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं, चाहे Railway ले लो, SSC ले लो, बैंक ले लो, लाइब्रेरी ले लो। भाई साहब कम से कम आप लोग से यही उम्मीद करता हूँ कि शेयर आप ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे। और चलिए साथियों आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। और पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे कि वह हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है जिसे आमतौर पर कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं। तो दोस्तों वह हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है जिसे कंप्यूटर का ब्रेन कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? CPU is the right answer. हर एक क्वेश्चन का आप खुद से आंसर करेंगे, उसके बाद ही मेरा आंसर आप लोग देखेंगे। पहले अपने मन में चाहे कर दीजिए या कमेंट करके अपना आंसर जो है आप लोग ज़रूर से ज़रूर करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? तो दोस्तों बग क्या होता है? बग होता है एक एरर होता है दोस्तों। तो option B is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा जो है कंप्यूटर, माफ कीजिएगा एक मिनट रुकिएगा, कौन सा कंप्यूटरों को टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करके डाटा अंतरित करने की अनुमति देता है? तो दोस्तों टेलीफोन लाइनों का प्रयोग करके डाटा अंतरित करने की अनुमति कौन देता है दोस्तों? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, मोडेम देता है दोस्तों। क्या देता है? मोडेम देता है। Option C is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है। तो दोस्तों पहला जो संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है वो आपका क्या हो जाएगा? एनियक हो जाएगा। ENIAC is the right answer, option A is the right. निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप है? तो कौन सा सही रूप है इसका आंसर आप लोगों को करना है। तो कौन सा इसका सही रूप हो जाएगा दोस्तों? World wide web, W W E की फुल फॉर्म जो है ये हो जाएगी। और दोस्तों मैं आप लोगों को एक बार फिर से बता रहा हूँ, जितनी भी कंप्यूटर की फुल फॉर्म है उनका मैं अलग से एक वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए, वो अच्छा कंटेंट आप लोगों के लिए तैयार किया जा रहा है। तो दोस्तों वीडियोज़ को आप लोग शेयर नहीं करोगे तो वो वीडियो आपको भाई साहब नहीं मिलेगा, ये मैं पहले बता रहा हूँ आप लोगों को। तो वीडियोज़ को आप शेयर कर दीजिए करें ज़्यादा से ज़्यादा। और ये सिर्फ मजाक था, आपको वो वीडियो जो है मेहनत से मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ और वो वीडियो आपको जल्दी देखने को मिलेगा। तकरीबन 100 से 150 जितनी भी कंप्यूटर की फुल फॉर्म है उन सभी का एक ही वीडियो में आपको संलग्न देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, सीपीयू का क्या अर्थ है? तो सीपीयू का क्या अर्थ हो जाएगा दोस्तों? बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, central processing unit, option A is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित उत्पादों में से कौन सा उत्पादन जो है वो पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है दोस्तों? तो पेंटियम ब्रांड नाम से जो उत्पादक है वो बेचा जाता है, वो कौन सा हो जाएगा? वो भी आपका हो जाएगा सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ही वो हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक और संस्थापक का नाम क्या है? तो दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू जो ट्रिपल डब्ल्यू है इसके जो संस्थापक कौन है ये हो जाएंगे Tim Berners Lee. Tim Berners Lee is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सी आविष्कारक तथा संस्थापक हैं? ये शायद क्वेश्चन रिपीट है, ये जो डब्ल्यू डब्ल्यू है उसी के संस्थापक वो पूछे गए हैं, टिम बर्नर्स ली हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर में जो है वो क्या था दोस्तों? पहले इलेक्ट्रॉनिक जो अंकीय कंप्यूटर है उसमें क्या था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, पहला इलेक्ट्रॉनिक जो अंकीय कंप्यूटर था उसमें क्या था? वॉल्व था। वॉल्व इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन देखिए, अनुपम क्या है? तो दोस्तों अनुपम की बात करूं तो अनुपम आपका क्या हो जाएगा? अनुपम के लिए राइट आंसर आपका हो जाएगा option B is the right answer. एक सुपर कंप्यूटर अनुपम जो है वो है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी आविष्कारक तथा संस्थापक हैं? तो दोस्तों ये थोड़ी मिसप्रिंटिंग शायद मुझे लग रहा है कि कौन आविष्कारक जो है, ये क्वेश्चन आप लोग छोड़ दीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या है? कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई क्या हो जाएगी दोस्तों? यह हो जाएगी बिट हो जाएगी। Option A is the right answer दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है? तो भाभा जो परमाणु अनुसंधान केंद्र है इसके द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर जो परियोजना है उसका क्या नाम हो जाएगा दोस्तों? इसका नाम हो जाएगा ऑप्शन डी अनुपम हो जाएगा दोस्तों। अनुपम ही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक कंप्यूटर की जो है स्मृति सामान्य तौर से किलोबाइट अथवा मेगाबाइट के रूप में व्यक्त की जाती है। एक बाइट बना होता है दोस्तों, तो एक बाइट जो है वो बना होता है दोस्तों, वो किससे बना होता है? Option A is the right answer. दिवी आठ दिवी आधारी अंकों से जो है वो बना होता है दोस्तों। स्पैम किस विषय से संबंधित है? तो दोस्तों स्पैम जो है वो आप सभी को पता है कंप्यूटर से संबंधित है। स्पैम मेल जो है वो डाटा के प्रेषण में प्रेषण की गति को मापने के लिए जो स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है। तो दोस्तों ये जो थोड़ा जो थोड़ी सी शायद टाइपिंग जो है इन क्वेश्चन की जो है थोड़ी सी एक दो क्वेश्चन में गड़बड़ है। तो डाटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए स्पैम किस विषय से संबंधित है? तो ये शायद स्पैम वाला ही है, इसका ऑप्शन ए ही राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या कह क्या करना है? तो इंस्ट्रक्शन का वो समूह है जो है वो क्या कहलाता है दोस्तों? वो कहलाता है आपका प्रोग्राम कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रोग्राम कहलाता है। कौन भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है? तो भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी आपकी हो जाएगी दोस्तों टीसीएस कंपनी हो जाएगी। जो आपके Railway SSC बैंकिंग की जो ऑनलाइन एग्जाम होती है वो कौन कंडक्ट कराती है दोस्तों? टीसीएस कंपनी कंडक्ट कराती है। अगला क्वेश्चन देखिए, जब कोई कंप्यूटर कोई कर्मादेश लागू करता है तो वह कर्मादेश जो है वो कहाँ पर अटक जाता है? तो दोस्तों वह कर्मादेश जो है वो कहाँ पर अटक जाता है? तो वो अटक जाता है रैम में अटक जाता है दोस्तों। Option A is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? रोम कहते हैं। कंप्यूटर की स्थायी मेमोरी रोम हो जाएगी दोस्तों। अगला देखिए, कौन जो है निर्मम उपकरण नहीं है? तो दोस्तों निर्मम उपकरण जो है वो कौन सा नहीं है इनमें से? तो इसका राइट आंसर जो क्या हो जाएगा दोस्तों, प्रकाशित जो लक्षण अभिज्ञ अभिज्ञाता जो है वो निर्मम उपकरण नहीं है। तो option C is the right answer. पहली कंप्यूटर भाषा कौन सी विकसित की गई थी? तो पहली जो कंप्यूटर भाषा जो है वो कौन सी विकसित की गई थी दोस्तों? तो वो हो जाएगी फोर्ट्रेन, आपकी राइट आंसर हो जाएगी ऑप्शन सी। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पे जो बनाए जाते हैं, तो आईसी चिप आप लोगों को ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है, सिलिकॉन के बनते हैं दोस्तों। तो option B is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो शायद इसमें भी जो है ये सही से नहीं दिख रहा है।
अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, लेजर प्रिंटर में निम्नलिखित में से कौन सा एक लेजर का जो उपयुक्त लेजर प्रकार प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों लेजर प्रिंटर में जो है कौन सा लेजर का प्रकार जो है वो प्रयुक्त होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, अर्धचालक लेजर जो है वो लेजर प्रिंटर में प्रयुक्त होता है। पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? तो दोस्तों पहला कंप्यूटर जो है वो किसने बनाया था? चार्ल्स बेबेज जी ने बनाया था दोस्तों। आधुनिक कंप्यूटर का लघु रूपकरण संभव हो सका है तो निम्न किसके प्रयोग से आधुनिक कंप्यूटर का जो लघु रूपकरण है वो संभव हो सका है? तो किसके प्रयोग से जो दोस्तों ये संभव हो सका है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी आ जाएगा, समाकलित परिपथ चिप जो आईसी चिप है उसे भी इसे ही बोलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी आंकड़ा संचय में रिकॉर्डों का जो वृक्षाकार जो संचय है वो क्या कहलाता है? तो दोस्तों आंकड़ा संचय में रिकॉर्डों का जो संचय है उसे क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, श्रेणीबद्ध जो मॉडल है उसी को कहते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर आंकड़ों की त्रुटियां प्रदर्शित करता है? तो दोस्तों कंप्यूटर आंकड़ों की त्रुटियां जो हैं वो कौन प्रदर्शित करता है? इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। बग जो है कंप्यूटर की में एक एरर होती है वही जो है त्रुटियां प्रदर्शित करती है। कौन सी एक यंत्र सामग्री नहीं है? दोस्तों यंत्र सामग्री कौन सी नहीं है? तो इसका राइट आंसर आपको देना है। तो प्रचालन तंत्र जो है वो यंत्र सामग्री नहीं है। प्रिंटर, माउस, कीबोर्ड जो है ये सारी यंत्र सामग्री है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, जब कोई कंप्यूटर, जब कोई कंप्यूटरों को एक छोटे से क्षेत्र में बिना टेलीफोन के तारों के परस्पर जोड़ दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसे कहते हैं ऑप्शन बी, स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क उसे कहा जाता है दोस्तों। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आईसी चिपों का निर्माण जो है वो किया जाता है। आईसी चिपों का निर्माण जो किया जाता है दोस्तों किससे? सिलिकॉन से। इजी क्वेश्चन हो गया। आजकल सबसे अधिक प्रयोग में होने वाली निवेश युक्ति कौन सी है? इनपुट युक्ति कौन सी है? सबसे ज़्यादा जो इनपुट युक्ति काम में ली जाती है उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? माउस हो जाएगा दोस्तों। Option C is the right answer. पद एमबी प्रयोग किया जाता है, तो एमबी जो है वो प्रयोग किया जाता है किसके लिए? एमबी की फुल फॉर्म आपको पूछी है दोस्तों, तो एमबी की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? मेगाबाइट्स हो जाएगी दोस्तों। Option B is the right answer, megabytes के लिए। मेगाबिट नहीं होगा, मेगाबाइट्स होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मूल निवेश निर्गम प्रणाली जो basic input output system computer में विद्यमान रहती है, कंप्यूटर में कहाँ विद्यमान रहती है? इसका आंसर तो आप लोगों को दिया गया है, नीचे दिया गया है। ये जो होती है वो कहाँ होती है दोस्तों? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन देखिए, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? जो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है दोस्तों, इसका आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार किया था ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है, इसका आविष्कार ना तो एलन एम ट्यूरिंग ने किया था, ना ग्राहम बेल ने किया था, ना जो है मार्कोनी ने किया था, इनमें से कोई नहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर की भाषा में मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? तो दोस्तों कंप्यूटर की भाषा में मेगाबाइट में जो है कितने बाइट होते हैं? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी, मेगाबाइट में जो है बाइट कितने होते हैं? दस हजार, दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन जो है बाइट होते हैं दोस्तों। तो ये जो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई का परास जो है, रेंज जो है वो कितना होता है? तो सुपर कंप्यूटर के लिए जो शब्द लंबाई का परास जो होता है वो कितना होता है? इसका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, चौंसठ बिट होता है दोस्तों। कंप्यूटर वायरस केवल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो मुख्यतः नष्ट करते हैं। कंप्यूटर वायरस एक प्रकार का जो सॉफ्टवेयर है वो क्या नष्ट करते हैं कंप्यूटर के अंदर? तो वो नष्ट करते हैं दोस्तों कंप्यूटर के प्रोग्रामों को नष्ट करते हैं। Option C is the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, उस यंत्र का नाम बताइए जो कंप्यूटर के को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है। तो कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है उस यंत्र का नाम जो दोस्तों क्या हो जाएगा? उस यंत्र का नाम हो जाएगा मोडेम हो जाएगा दोस्तों। Modem is the right answer. Computer system के किस भाग को जो भौतिक रूप से स्पर्श किया जा सकता है, स्पर्श करने वाला कौन सा भाग होता है दोस्तों, ये आप लोगों से पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हार्डवेयर, क्योंकि हार्डवेयर को ही हम क्या है इस पर स्पर्श कर सकते हैं। डॉट मैट्रिक्स किसका एक प्रकार है? तो दोस्तों डॉट मैट्रिक्स जो है वो किसका प्रकार हो जाएगा? प्रिंटर का प्रकार हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद करूंगा आपको सेशन पसंद आ रहा होगा दोस्तों। लाइक शेयर सब्सक्राइब आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में करेंगे। वीडियोस को जितने साथी देखो कम से कम लाइक तो कर दीजिए करें, क्योंकि मुझे ये तो पता चले कि कितने साथी जो पूरा वीडियो को देख रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन का संबंध किस उद्योग से है? तो माइक्रोसॉफ्ट जो कॉरपोरेशन है इसका संबंध किस उद्योग से हो जाएगा दोस्तों? तो इनका कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से जो है संबंध हो जाएगा दोस्तों। कौन सा पार्ट कंप्यूटर का ब्रेन है? तो दोस्तों ये सीपीयू हो जाएगा, ये इजी क्वेश्चन आ गया। कौन सा सिस्टम कंपोनेंट कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है? तो दोस्तों कंपोनेंट कंप्यूटर का मस्तिष्क जो होता है ये भी कौन सा होता है दोस्तों? सीपीयू होता है। तो सीपीयू किससे रिलेटेड जो है बहुत सारी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, ये आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? तो कंप्यूटर प्रिंटर जो है वो दोस्तों किस प्रकार का डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस हो जाएगा दोस्तों।
आउटपुट डिवाइस हो जाएगा। कंप्यूटर में जो बिल्ट परमानेंट मेमोरी है जो उसको क्या कहते हैं? तो परमानेंट मेमोरी जो कंप्यूटर में होती है दोस्तों उसको क्या कहते हैं? रोम कहते हैं। क्या कहते हैं? रोम कहते हैं। स्थायी मेमोरी होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर में उपयोग आने वाले आईसी चिप्स जो वो किससे बनी होती है? ये भी रिपीटेड जो दोस्तों आज टाइपिंग में कुछ एरर है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन में थोड़ी गड़बड़ भी आई है और इसके अलावा रिपीटेड क्वेश्चन भी ज़्यादा हैं, तो कल से आपको ये सब देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा हार्डवेयर नहीं है? तो दोस्तों हार्डवेयर इनमें से कौन सा नहीं है? तो प्रिंटर जो है वो दोस्तों क्या नहीं है? हार्डवेयर नहीं है दोस्तों। प्रिंटर जो है वो हार्डवेयर आपका नहीं होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, प्रिंटर सॉरी माफ़ कीजिएगा, जावा जो है हार्डवेयर नहीं पूछा, हार्डवेयर नहीं पूछा तो इसमें आपका राइट आंसर प्रिंटर ना होके क्या होगा? जावा, क्योंकि प्रिंटर को हम टच कर सकते हैं दोस्तों, प्रोसेसर चिप को भी हम टच कर सकते हैं, मा, माउस को भी हम टच कर सकते हैं। हार्डवेयर तो जो नहीं होता है वो कि जिसको हम टच नहीं कर सकते, तो जावा जो है वो एक लैंग्वेज है, उसको हम टच नहीं कर सकते दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लोकल एरिया नेटवर्क जो है दोस्तों, लोकल एरिया नेटवर्क है, इसके अंतर्गत आपसे क्वेश्चन पूछा गया, लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मद का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो दोस्तों लोकल एरिया नेटवर्क में किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? तो बफर मेमोरी, माफ कीजिएगा, जावा, जावा इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। जावा का प्रयोग जो है लोकल एरिया नेटवर्क में नहीं किया जाता है। मोडेम का भी किया जाता है, कंप्यूटर का भी किया जाता है, इंटरफेस का भी किया जाता है दोस्तों। जावा का जो है लोकल एरिया नेटवर्क में एल ए एन जिसकी फुल फॉर्म है, तो इसका उपयोग जो है जावा का नहीं किया जाता। अगला क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर के डाटा सीपीयू से परिधि यंत्रों को अंतरण किसके माध्यम से प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा कंप्यूटर पोर्ट के जरिए जो है, जो सीपीयू में जो परिधि यंत्र जो होते हैं दोस्तों, जो हम जिसके अंदर जो है डाटा केबल भी डालते हैं, जो किसमें डालते हैं? कंप्यूटर पोर्ट्स में डालते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, एक ही समय पर दोनों दिशाओं में डाटा भेजने के लिए कौन सी डाटा संचार विधि प्रयुक्त होती है? तो एक ही समय में दोनों दिशाओं में डाटा कौन सी जो कंप्यूटर युक्ति है वो भेजती है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फुल डुप्लेक्स हो जाएगा। Option D is the right answer. Full जो डुप्लेक्स है वो इसका राइट आंसर संचार विधि हो जाएगी दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है आज का, अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते कंप्यूटर किस प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित जो छोटे और सस्ते कंप्यूटर हैं वो किस प्रकार के होते हैं, इसका आपको आंसर बताना है ऑफलाइन कमेंट में। ऑफलाइन कमेंट में सारे बच्चे जो हैं वो आंसर करेंगे, वीडियो को हर एक बच्चा लाइक करेगा। आपके ऑफलाइन कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्लास कैसी लगी है और इस क्वेश्चन का भी आप ऑफलाइन कमेंट में आंसर करेंगे तो आपके ऑफलाइन कमेंट का मुझे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इंतज़ार रहेगा। ऑफलाइन कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों। इसी के साथ कल मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।